नमस्कार, मैं Dr Subodh Chaturvedi, ये प्लेटफॉर्म है Clinical Guruji का और आज हम शुरू कर रहे हैं अपने एडवांस्ड ECG Course में कुछ कॉम्प्लिकेटेड टॉपिक्स को। एडवांस्ड ECG Course थोड़ा सा भारी पड़ेगा, तो मैं एक्सपेक्ट करूंगा कि आप इस लेक्चर को शायद दो बार देखें या तीन बार देखें, हो सकता है आपको तब समझ में आए। मैं अपनी तरफ से कोशिश करूंगा कि बहुत सिंप्लीफाई करके पढ़ाऊं चीजों को, पर कुछ टॉपिक्स हैं जिनमें थोड़ा सा मैथ्स आ जाता है, थोड़ी सी फिजिक्स आ जाती है। जैसा आज का हमारा टॉपिक है ये एक्सिस कैलकुलेशन का, तो ध्यान से देखिएगा, 15-20 मिनट का लेक्चर है, पर मुझे लगता है कि यदि आप इसको ध्यान से एक बार या दो बार देखेंगे तो जो आपका फंडामेंटल क्लियर होगा वो जीवन में कभी नहीं हुआ होगा। तो चलते हैं सीधे सातवीं के फिजिक्स पे। सातवीं कक्षा में एक चीज सिखाई जाती थी कि एक सेल होता है, उसका एक पॉजिटिव इलेक्ट्रोड होता है, एक नेगेटिव इलेक्ट्रोड होता है, तो यहां से वहां तक करंट फ्लो होता है और उससे बल्ब जलता है। हमने सर्किट खूब बनाए हैं, फिर कॉम्प्लिकेट किए सर्किट, उनमें वोल्टेज नाप नाप के देखे, एमीटर से, वोल्ट मीटर से। तो ये वाला सर्किट बड़ा इजी है, क्यों? क्योंकि करंट एक कांस्टेंट रफ्तार से जा रहा है, फिक्स है डेढ़ वोल्ट का सेल, तो उसके हिसाब से बल्ब जल रहा है। अब अगर मान लीजिए कि ये सेल एक फिक्स्ड डेढ़ वोल्ट का सेल नहीं होता और उसकी जगह ये कभी डेढ़, कभी दो, कभी ढाई, कभी पॉइंट फाइव, कभी एक ऐसे झपझप कर रहा होता, तो आपका ये बल्ब भी वैसे ही झपझप करता। मतलब ये डेढ़ वोल्ट का फिक्स्ड करंट देने की बजाय, डेढ़ वोल्ट का फिक्स्ड पोटेंशियल देने की बजाय, यदि इसका पोटेंशियल वेरी होता कि कभी कम हो कभी ज्यादा हो, कभी कम हो कभी ज्यादा हो, तो ये बल्ब भी कभी डिम हो जाता कभी फास्ट हो जाता, जैसे शादियों में लगे रहते हैं ना झालरों में, बिल्कुल वैसा। हार्ट एग्जैक्टली ऐसा ही चलता है। हार्ट में ऐसे नोड से करंट निकलता है, एवी नोड तक जाता है, तो कभी बढ़ता है कभी घटता है, कभी बढ़ता है कभी घटता है, और उसके हिसाब से यदि यहाँ बल्ब लगा दें यदि हम हार्ट के सामने एक, तो वो जलेगा और कम होगा और बढ़ेगा और फिर कम होगा। तो इलेक्ट्रिकल सर्किट हार्ट में भी वैसे ही होते हैं जैसे आपकी सातवीं की फिजिक्स में होते थे, बस बात यह है कि उनका वोल्टेज चेंज होता रहता है विद टाइम। और जब भी कोई चीज टाइम के रिस्पेक्ट में चेंज हो सकती है तो हम उसका एक ग्राफ भी बना सकते हैं। ग्राफ कैसा, जैसे हम बनाते ना वोल्टेज अगेंस्ट टाइम, या हमने, अ, वॉल्यूम अगेंस्ट टाइम और प्रेशर अगेंस्ट टाइम के ग्राफ बनाए थे वेंटिलेटर कोर्स में, वैसे ही यहां हम ग्राफ बनाएंगे वोल्टेज अगेंस्ट टाइम का। तो मान लीजिए कि आपके ईसीजी का वोल्टेज पहले थोड़ा सा बढ़ा, फिर थोड़ी देर स्टेबल रहा, फिर एकदम बढ़ गया, तो वो सब कैसा दिखेगा? देखो, ये आपका ईसीजी का वोल्टेज पहले फ्लैट था, हार्ट बिल्कुल कॉन्ट्रैक्ट नहीं कर रहा था, फिर वो वोल्टेज सडनली बढ़ा, थोड़ी देर को बढ़ा, फिर कम हुआ, फिर अचानक बढ़ गया, फिर अचानक कम हो गया।
फिर अचानक बढ़ गया, फिर स्टेबल हो गया, फिर स्टेबल ही रहा, फिर बहुत देर स्टेबल रहा, फिर एक बार यही की साइकिल रिपीट हुई। तो एग्जैक्टली इसी तरह से टाइम के साथ साथ जब वोल्टेज चेंज होता है, मेरी ड्राइंग को माफ कर देना, अगर टाइम के साथ वोल्टेज चेंज होता है तो उसके साथ इस तरह के ग्राफ्स बनते हैं। इन्हीं ग्राफ्स को हम ईसीजी कहते हैं। ईसीजी में आप वोल्टेज को प्लॉट करते हो अगेंस्ट टाइम। यहां तक तो समझ में आया होगा, ये आसान है। हम समझते हैं हम ईसीजी में करंट नापते हैं, हम ईसीजी में करंट नहीं नाप रहे, हम change in voltage against change in time को मेजर कर रहे हैं एक ग्राफ के थ्रू। इस वोल्टेज को हम नापते कैसे हैं? बड़ी आसान चीज है। इस वोल्टेज को हम नापते हैं इलेक्ट्रोड्स के द्वारा और लीड्स के द्वारा। तो इलेक्ट्रोड क्या होते हैं? इलेक्ट्रोड होते हैं ये जो चार पांच छह रंग बिरंगी चीजें हैं जो पेशेंट के चेस्ट पे, पेशेंट के हाथ पे, पेशेंट के पैरों में लगाई जाती हैं और वो एक जगह पे करंट को मेजर करती हैं। जैसे इलेक्ट्रिकल सर्किट में हम एक एमीटर या वोल्ट मीटर लगाते थे ना, या जैसे बिजली वाला होता है वो क्या करता है, उसके पास एक मशीन होती है जिसमें सुई घूमती है, वो उसको दो जगह टच करता है और उन दोनों के बीच का पोटेंशियल डिफरेंस उसे दिख जाता है। तो उन दोनों चीजों को हम इलेक्ट्रोड कहते हैं जिन्हें हम टच कर रहे हैं। तो यहां हम हार्ट पे एक समय पे कई इलेक्ट्रोड्स लगा रहे हैं और उनसे हम देख रहे हैं कि वो करंट कैसा आ रहा है। यहां तक भी समझ में आया। तो पहली बात क्या कि हार्ट में भी करंट फ्लो होता है और उसे मेजर किया जा सकता है। उसे हम बल्ब की बजाय बल्ब की बजाय एक ग्राफ पेपर पे मेजर करते हैं कि जब करंट बढ़ेगा तो ऊपर जाएगा, घटेगा तो नीचे जाएगा, और उस ग्राफ पेपर को हम इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफ कहते हैं और इस प्रक्रिया को हम इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम यानी कि ईसीजी कहते हैं। यहां तक भी बात हो गई। नापता कैसे है? इलेक्ट्रोड से। इलेक्ट्रोड मतलब वो बिजली का तार जिसको हम टच कर रहे हैं और उससे नाप रहे हैं कि यहाँ पे पोटेंशियल कितना है। पर एक इलेक्ट्रोड एक जगह का पोटेंशियल बताता है, लेकिन जब ऐसे दो इलेक्ट्रोड्स को हम जोड़ दें कि एक इलेक्ट्रोड यहां और एक इलेक्ट्रोड यहां, इनसे इनकी जो दूरी है ना, इनसे इनका जो पोटेंशियल डिफरेंस है, that is measured by a lead. तो इलेक्ट्रोड का मतलब एक पॉइंट, लेकिन जब दो पॉइंट मिल जाते हैं तो उनको मिला के बनती है एक लीड ईसीजी की। आपने सुना होगा ना ईसीजी में बहुत सारी लीड्स होती हैं, एक से लेके छह तक होती हैं, वी वन से लेके वी सिक्स तक होती हैं, टोटल बारह लीड्स होती हैं, ट्वेल्व लीड ईसीजी बनता है। तो this is a lead. A lead is a combination of two electrodes which measures potential difference across those two electrodes. लेकिन मजेदार बात है कि यदि सेल लगा होता है यहाँ पे हार्ट में एक और ऐसे नापते तो फिक्स आ जाता है कि हाँ डेढ़ वोल्ट का करंट है। लेकिन ये इलेक्ट्रोड जब नापते हैं तो हार्ट का करंट कॉन्स्टेंटली चेंज होता है। हर हार्ट बीट के साथ हार्ट में कई करंट उपजते हैं। जैसे हार्ट बीट करना शुरू किया तो यहाँ ऐसे नोड से शुरू हुआ तो करंट पहले आरए में फैलेगा, फिर आर ए से धीरे से नीचे जाएगा और वेंट्रिकल्स में फैलेगा सेप्टम के थ्रू होता हुआ, और तमाम तरह से ये करंट अलग-अलग डायरेक्शंस में जाएगा। लेकिन आपने देखा होगा स्केलर और वेक्टर क्वांटिटीज होती हैं, इन सारे करंट्स का यदि हम जोड़ निकालें तो हार्ट के मेन करंट का डायरेक्शन इस दिशा में जाता है, मतलब टुवर्ड्स एपेक्स। इसी चीज को हम हार्ट का इलेक्ट्रिकल एक्सिस कहते हैं। हार्ट का यदि आप एनाटॉमिकल एक्सिस कहोगे तो शायद ये बनेगा, लेकिन इलेक्ट्रिकल एक्सिस कहोगे तो ये बनेगा। फिर से समझाता हूं कि हार्ट जब कॉन्ट्रैक्ट करता है तो उसमें जो इलेक्ट्रिसिटी जनरेट होती है वो कई डायरेक्शंस में भागती है, लेकिन उन सबका जो सम है वो एक दिशा में जाता है, वो एक दिशा ये इलेक्ट्रिकल एक्सिस ऑफ हार्ट है। इलेक्ट्रोड्स जिनको मिला के लीड बनती है उसका काम एग्जैक्टली यही है कि इसी हार्ट के इस करंट को अलग-अलग दिशाओं से देखना। जैसे बहुत सारे कैमरे लगे हों और इस हार्ट को अलग-अलग दिशाओं से देख रहे हों, यही ईसीजी की लीड्स का काम है। तो हम पढ़े लिखों वाली बातें नहीं करेंगे कि ECG leads measure this and measure that, हम बिल्कुल सामान्य व्यक्ति की बात करेंगे कि ईसीजी की लीड्स देखती हैं हार्ट को उसकी दिशा में। किसकी दिशा में समझाता हूं। जैसे ये हार्ट है और मान लो ये एक लीड है, आपने सबने पढ़ी है ईसीजी की लीड वन, लीड टू, लीड थ्री, आपने बेसिक ईसीजी पढ़ रखा है ऑलरेडी। तो मान लो ये लीड वन है, लिम्ब लीड है, तो यूं मान के चलो कि इस लीड का जो एरो है, ये एरो यहां पे एक आंख लगी है और वो आंख हार्ट के करंट को ऐसे आता हुआ देख रही है। Every lead sees the heart across its arrow. यहां तक भी समझ में आया होगा। अब थोड़ा सा इसको और आगे चलाते हैं। तो ये आपने समझ लिया कि लीड है वो देख रही है। अब यूं समझो कि आप एक फैशन शो में बैठे हुए हो और आप फैशन शो में बैठे हुए देख रहे हो और ये फैशन शो का रैंप है और इस रैंप पर कोई खूबसूरत सी मॉडल या कोई सेलिब्रिटी, हम एग्जाम्पल के लिए कियारा आडवाणी जी को ले लेते हैं, वो चल के आ रही है। अब वो चल रही है रैंप पे यहां से लेके यहां तक, लेकिन आपकी आंख को वही कियारा आडवाणी सामने से आती हुई दिखेंगी, आपको उनका फ्रंट व्यू दिखेगा। वो मूव कर रही हैं ऐसा, लेकिन चूंकि आप यहां से देख रहे हैं इसलिए वो आपको अपने सामने से आती हुई दिखेंगी, आपको वो फ्रंट व्यू से दिखी, दिखेंगी। लेकिन मान लीजिए अगर आपका कोई मित्र यहां बैठा होता तो उसे वही हीरोइन उल्टी जाती दिखाई देती। बंदी वही है, चलने का डायरेक्शन वही है, लेकिन आपके देखने के नजरिए से उसका व्यू चेंज हो गया। यहां बैठे व्यक्ति को वो सामने से आती दिख रही है, अगर आप साइड से देख रहे हैं तो आपको ऐसे जाती दिखेंगी और अगर आप पीछे से देख रहे हैं तो वो आपको उनका बैक साइड दिखाई देगा। चीज वही की वही है।
अब इसको यूँ सोचें कि वाकई आपकी फेवरेट सेलिब्रिटी हैं, आपकी ओर आ रही हैं, तो आपके मन में एक पॉजिटिव फीलिंग आएगी, आपको अच्छा लगेगा और आपके मन को यदि हम रिकॉर्ड करने जाते तो एक पॉजिटिव रीडिंग रिकॉर्ड होती। तो इसी को हम हार्ट की तरफ ट्रांसलेट करके कहें तो यूँ कहें कि अगर ये करंट आपकी ओर आ रहा है तो ये ईसीजी के ग्राफ पेपर पे पॉजिटिव रिकॉर्ड होगा। मतलब कि ये करंट यदि आपकी दिशा में आया, सडनली आपकी तरफ चलना शुरू किया, तो ये पॉजिटिव रिकॉर्ड होगा। ठीक है, यही करंट यदि आपकी उल्टी दिशा में जा रहा होता, मतलब करंट यदि यूँ जा रहा होता तो वो आपकी लीड में ऐसा रिकॉर्ड होता। तो जब भी करंट लीड की तरफ आएगा तो पॉजिटिव रिकॉर्ड होगा, जब भी करंट लीड से उल्टी दिशा में जाएगा तो नेगेटिव रिकॉर्ड होगा। और अगर कोई लीड करंट को परपेंडिकुलरली आता जाता दिख रही है, मतलब एक 90 डिग्री से देख रही है, ना करंट उसकी तरफ आ रहा है ना करंट उससे उल्टा जा रहा है, बल्कि वो एक न्यूट्रल थर्ड पार्टी की तरह देख रही है उसे, तो वही करंट उसमें बाईफेजिक यानी ऐसा रिकॉर्ड होगा। अगर ये वाली स्लाइड आपको समझ में आ गई तो फिर कोई टेंशन नहीं है, आप सब समझ जाओगे। फिर से एक बार रिपीट करता हूँ कि एक ही चीज को देखने के तीन नजरिए हो सकते हैं, एक आपकी तरफ आता हुआ, एक आपसे दूर जाता हुआ है व्यक्ति वही, जैसे यूँ समझें कि भारत का नक्शा है, अब कश्मीर से लेके मद्रास की तरफ कोई ट्रेन जा रही है, तो जो मद्रास की तरफ बैठा व्यक्ति है उसे वो ट्रेन आती हुई दिखेगी, जो कश्मीर की तरफ बैठा व्यक्ति है उसे वो जाती हुई दिखेगी, और जो लोग गुजरात में या बंगाल में बैठे हैं उन्हें ऐसा लगेगा पहले तो आ रही थी और अब जा रही है। उनके परिप्रेक्ष्य से है, उनके पर्सपेक्टिव से है। इसी तरह से हार्ट में वही करंट अलग-अलग लीड्स अलग-अलग तरह से रिकॉर्ड करती हैं। जैसे ये एक करंट है, ये करंट इस लीड की तरफ आ रहा है तो इसमें पॉजिटिव रिकॉर्ड हुआ, इस लीड से दूर जा रहा है तो इसमें निगेटिव रिकॉर्ड हुआ, इस लीड से मोस्टली निगेटिव है, मतलब मोस्टली दूर जा रहा है, थोड़ा सा पास है, इसके मुकाबले बेहतर है, तो यहाँ थोड़ा सा पॉजिटिव और ज्यादा निगेटिव हुआ। यहाँ पे 50-50 हो गया क्योंकि ये लीड ठीक बीच में है, इससे पूरा दूर भी नहीं है पूरा पास भी नहीं है, यहाँ 50-50 हो गया। इसमें इतना पॉजिटिव नहीं है जितना इसके नजरिए से है, लेकिन फिर भी है तो अपनी ही साइड। तो उसी करंट को ये सारी लीड्स अलग-अलग तरह से रिकॉर्ड करती हैं और इसी रिकॉर्ड करने की प्रॉपर्टी को हम एक्सिस डिटर्मिनेशन में यूज करते हैं।
अब टेक्निकली कहा जाए तो एक्सिस डिटर्मिनेशन किसी काम का नहीं है, पर फिर भी आज तक जितने ईसीजी रिपोर्ट हुए हैं उनमें लिखा जाता है कि हाँ एक्सिस नॉर्मल है या राइट साइडेड डेविएशन है या लेफ्ट साइडेड डेविएशन है। तो हमें भी लिखना तो आना ही चाहिए, पढ़ना आना चाहिए, पहचान में आना चाहिए। अगर एक्सिस नॉर्मल है तो वो कोई डायग्नोसिस नहीं बनाता, पर अगर एक्सिस लेफ्ट डेविएटेड है या राइट डेविएटेड है तो उससे कुछ डायग्नोसिस बन जाते हैं। उन डायग्नोसिस को हम भी डिस्कस करेंगे। अभी के इस छोटे से लेक्चर में सिर्फ इतना ही, आपको सिर्फ कंसेप्ट समझना है। पहली चीज कि हार्ट में करंट फ्लो करता है साइनस नोड से लेके एपेक्स की ओर, उस करंट के डायरेक्शन को हम हार्ट का इलेक्ट्रिकल एक्सिस कहते हैं, पहली चीज। दूसरी बात कि ये करंट यानी कि वोल्टेज का चेंज समय के साथ बदलता है, यानी कभी, अ, समय के साथ पहले बढ़ गया फिर घट गया। इसी को हम ईसीजी में ग्राफ पेपर पे रिकॉर्ड करते हैं। ईसीजी में रिकॉर्ड करने की दो चीजें होती हैं, एक को हम कहते हैं इलेक्ट्रोड, दूसरे को हम कहते हैं लीड। इलेक्ट्रोड एक ही पॉइंट होता है, लेकिन जब दो पॉइंट के बीच का डिफरेंस नापते हैं पोटेंशियल का तो उसे हम एक लीड कहते हैं। लीड्स बहुत सारी होती हैं, लीड वन से लेके, अ, one A, one two three, A V R, A V L, A V F, ये लिम्ब लीड्स हैं जो कि इस प्लेन में, इस प्लेन में, वर्टिकल प्लेन में हार्ट को देखती हैं। हर लीड हार्ट को अपने नजरिए से देख रही है। इस देखने पे फोकस करना तो बहुत इजी हो जाएगा। यदि आप potential difference in direction of current करेंगे तो थोड़ा सा मुश्किल पड़ेगा। अगर करंट लीड की तरफ आ रहा है तो वो प्राइमरीली पॉजिटिव होगा, एक बड़ी सी आर वेव बनेगी। अगर करंट लीड से दूर जा रहा है तो एक प्राइमरीली निगेटिव एस वेव बनेगी। अगर करंट आ भी रहा है जा भी रहा है, यानी कि लीड उससे परपेंडिकुलर या किसी एंगल पे है तो बायफेजिक बनेगी। किसी में आर थोड़ी छोटी होगी और एस बड़ी होगी, और किसी में आर थोड़ी बड़ी होगी और एस थोड़ी छोटी होगी। यहां तक के लेक्चर में इतना ही। एक छोटा सा ब्रेक लेते हैं, शांति से बैठ के इस बात पे चिंतन करना, फिर उसके बाद अगले लेक्चर में मैं आपको पढ़ाऊंगा कि हार्ट की जो ये छह लिम्ब लीड्स हैं इनका क्या पर्पज है, इनसे एक्सिस कैसे डिटरमाइन करते हैं। अभी के लेक्चर में सिर्फ इतना ही।